दस के अंत्रगात हम लोग आज कल मेत का अधियन करते हैं और आज जो हम लोग पढ़ रहे हैं अभ्यास 12.02 और 12.02 का आज वीडियो नमबर दो हम लोग पढ़ेंगे और प्रस्न साथ से हाल करें कता है कि तिर्जिया 12 सेंटीमेटर वाले व्रित की कोई जीवा केंद्र पर 120 डिगिरी का कौंड अंत्रित करते हैं संगत व्रित खंड का छत्रपल ज्याद किजिए पाई कमान 3.14 तथा कानी में 3.1.73 का परियोग किजिए तो आप भल करेंगे तो व्रित की तिर्जिया जीवात्वरा केंद्र पर बना को ठीट कमान 120 डिगिरी तो शंगत लगुप रिट खंड का छत्रपल होगा उसमें से अम लोग परित का छत्रपल होगा एक मदा दू आरी स्कॉएर स्कॉएर कि यahren भी R² यहां भी R² कामा लेंड तो π।ं एचाइब थीता बटथा में थीन चाह साथ माइनस एक बटथा गून這邊 सिर्भाट्था कमा आप 10 मोठा निकल क्या साइट तो यहां प्पार भारका स्क्वायर्ड सब्सक्राइब दो जाएगा उसके वांसे आपको थोड़ा सावर आगे बढ़ना है एक सच वाले से ही तीनो चार कला सा पारा और आप अगर तीन सब्सक्राइब दो जाएगा तो एक सब्सक्राइब दो जाएगा अब आपके पाँ सेलते हैं काता है कि पंदशनी मीटर भूजा वाले एक वर्यकार घास के मैधान के खुने पर लगे खुंटे से एक खोड़े को पांच मीटर लंबी रसे सबांद दिये जाता है दिखिए आकरिती में तो ग्यात किजिए एक बार मैधान के उस भाग का छतफ़ जहां घोड़ा घास चर सकता है दूसरा चरे जहां सकने वाले छतफ़ में प्रिदी यदि घोड़े को पांच मीटर लंबी रसी के अस्तान पर दस मीटर लंबी रसी से बांद दिये जाए तो क जहां धर मैधान है और एक घोड़ा यहां से निपर एखोड़ा रसी से बांद ळाग एख़ County मैधान को चर सकता है जब पंच मीटर के दहागा अगर है । सबसे पहले वरेकार मैदान की भुझा है 15 मीटर रसी के माप प्रित की तिर्जिया के बराबर होगी तो प्रित की तिर्जिया हर कमान पांच मीटर मैदान वरेकार की इसलिए जीवा दोरा बना को 90 डिगरी तो अब यहां पर जो होगा जहां घोरा घार चर सकता उस मैदान का उस भाग का चत्रपार ठीटा बटा 360 गुने पाई आर इसक्वाइगे ठीटा कमान हम लोग 90 रखेंगे और 360 गुने पाई कमान तीन रसमा एक चार गुने पाच का पर 25 हो जायेगा उसके बाद से जब आगे हम लोग बढ़ेंगे अठाटा दसमुला पाँच बटा में चार तो आजायेगा आने दसमुला च्वाग दू पाँच वार्क सिंटी मीटर अब दूसरा इस्टेफ काता है कि यदि रस्ची के जो माप है पाँच मीटर का स्थान पर 10 मीटर कर दी जाये तब उसके दो चित्तिर जी आओका 10 होगा तो 10 मीटर वाली मैलान जहां घोडा घाच चर सकता है उस वाग कर चाते पल ठीटा बटा 307 गुणे पाई यार स्क्वाइर तो 90 बटा 307 गुणे 3.14 गुणे 100 10 का बर्क 100 होचाएगा अब 90 वैसे ही रख देगे 90 से कर देजिए 4 बार में और 30.14 और 4 से 100 को कर देजिए 25 बार में तो 30.14 गुणे पाच अब यहां पर लिख सकते हैं कि चारे जा सकने वाला दो नोच्टे फ़लों की तुल्ला अठा ते 10.15 मैं से और नहीं दे 10.15 गटाएगे गटाने के लापिस का आगे 2 जिवध बला दिये 10 मंसे 5 जाएगा 5 9 मंसे 2 जाएगा 7 और यहां पर 14 मंसे 6 जाएगा 8 और यहां पर जो बात होगी 7 7 17 मंसे 1 जाएगा 8 और यहां चौम से जाएगा 5 तान ठान दस बला असान है बस एकी सुतर तीस में है वह है ठीटा बटा तीन साथ गुने पाई यार इसको आर साथ फ़ल करें प्रस्त नंबर अब नौ के पास समय चलते हैं बड़ा बढ़िया कोश्यन है देखते हैं कताय की एक ब्रितकार ब्रूच की को चादी के तार से बनाया जाता है जिसका ब्यास पैंतिस मिमी है तार के ब्रीत के पाच ब्यासों को बनाने में परियुक्त किया गया है जो उसे दस बरावर तरजिखंडों में विभाजित करता है जैसा कि आकरती मतर्साय गया है तो ग्या किजिए पहला कुल वांचित चादी के तार की लंबाई दूसरा ब्रूच के परतेक तिर्जी खंड का छेतरव यही आपका ब्रूच है यहां से काउंट करेंगे पता चल जाएगा कि यहां रीट्स आपने किया है एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नो दस हो रहा है कौन क पाइट जो जो चादी के तार की लंबाई यह नो पूरा परिथी निकाल देजिए तो पाई यानि पाई आरियार यानि पाई गुने ब्यास लिख सकते हैं और आपको एक चीज में बता देता हूं आप समझें तो बाइस बटा साथ उने दी कमान 25 से 25 गाटेंगे पांच प कुल वांचित चादी के तार की लंबाईज होगी, जो एक सदस आया, जो एक सपचात्तार आया, दूसर पचासी में आजाएगा. अब यहां परतेक तेजिखंड का कोण है, तीन सब साथ में, दस सभाग दिने, छटी जिगे. तो परतेक तेजिखंड का चत्र निकालना है, वही सुत्र रहेगा पुराना वाला पाई आरसका ठीटा बटा वा दिन साथ में, या, पाई के मान बश्वटा साथ में, आर के मान पैथिस वटा दूगन, पैथिस वटा दूगन, ऑर ठीटा दिगरी है, और कॉंड जो निचर हैगा तीन साथ हैंगा समझे बात अब ये कुछ काटकूट करते जिएगा साथ से पैंटिस पांच वर में और पांच से ये काटकूट करेंगे इतना बचेगा और आपका तीन साथ हैंटाल तीन सापचासी बटा चाड वर्ग मिमी अनसारा जाएगा बहुत ही सुंदर सा सवाल था ये कूण उसके पिछलों सवाल में जो कूण की बात हो रहे देनों दस बना था प्रूच पुरा तीनसे साथ बनता है थिनसे साथ में दस से भाग देना चट्रफल जब भी पुछेगा, तो ठीटा बटा देंगे, शाथ मैं पाई जा रिसको, उसी परते हैं, आई यह प्रस्ण दस है, एक छत्री में आठ ताने है, एक छत्री है, जिसमें आठ ताने है, यहां से काउंट करते हैं, तो एक, दो, तीन, चार, पांच, शाथ, आठ, क चत्री में आठ ताने है, जो बराबर दुरिया पर लगे हुए है, देखे, आकरिती में, छत्री को, पैंतारी संटीमेटर तिरजिया वाला, एक सपाथ, बृत, मानते हुए, उसकी, दू, क्रमागत तानों के बीच का छत्रपल, क्या क्या मालूम है, देखे, सवाल, बहुत जब इसका छित थे थे, तो थे भाग दे रहे हुए, तो 370 बटा, 8 सब थे, 360 में देंगे, तो 35 तीदिग दिए जाए, तो तानों के बीच बनने वाला तिरजिकन का छत्र पलोगा, ठीटा बटा, 370 गुनार पाई, है, स्कौार, और इसमें पूट करेंगे, तो तेखे, य आप दिख सकते हैं यहां पर 45 बटा 360 गुने, 22 बटा 7 गुने 25 गुने, यह तिरजिया है, यह कुने, अब 25 गुने तक दिए जाएगे, काटना चाहते हैं इसको 8 बार में, और फिर उपर 22 गुने, 25 गुने 25, और आठ सुगना 7 गुने 6 गुने 25 गुने 25, उपर सुगना उप पर दूसर कार सकते हैं 11 बार में और 28 बार में फिर 11 सब्सक्राइब कर देंगे तो 22 25 बटा में 28 इस तरीके से दो तानों का बीच का अच्छा द्रफार 22 25 25 बटा में 28 संटिमिटर हो जाएगा कुशन नमबर आपका जा रहे है किसी कार के दो वाइपर है प्रस पर सभी अच्छा दित नहीं होते हैं परतेक वाइपर के पती की लंबाई 25 संटिमिटर है और खोंड एक से पंतरा के कोंड तक घुम का सफाई कर सकते हैं पतियों के परतेक फुहार के साथ जितना अच्छा बिखने पतार है फुशना गाडे में वो चलता रहता है पानी हो को यह को उस यांपर का जाता है लिए पर है और कि दोड़ों अपने काम करें सप्र तो द्वशन पर निकलना पर पड़ेगा तरी आप अच्छी से कोम अपका 150 की वाइन कोंड है 25 है कोड सब् самых सब्सक्राइब 3 requirement 2 अब थिटा घम्हान क्यों क्यों का तीज़ 1 5 rere 2 12 standard 50 29 25 आर्कमान होगा और हम 15 जितने बार बार कटे अठाइवर में कटेगा तो तेश गुने 11,625 उपर एक निचे से निचे और तब आपका 15,825 बार में 126 7 समाज इए दो सबाब को आना चाहिए के बहुत इक खुबस्रा सवाल था चले सवाल नमर मुलोग बार चलते बार नमबर है कि जहाजों को शमुंद्र में जलासे के निचे इस्टि चटानों को चेतावनी देने के लिए एक लाइट हाउस असे डिगरी कोड़ वाला एक तिर्जिखंड में सुरह दस्मुला पांच किलो मिटर के दूरी तक लाल रंग का प्रकास फैलाता है समुंद्र को शमुंद्र में जलासे के निचे इस्टि चटानों को चेतावनी देने के लिए इस तरीके से यह बनाए गया है प्रकास इसे फैल रहा है और इसकी तिर्जिखंड की बात करेंगे कोण जो बनता है साथ डिगरी आप दिया गया है तिर्जिखंड के बात करते हैं स्वादस मुला पांच किलो मिटर पाई कमान अपका तीन दस्मुला एक चा रख रहा है चतापन निकार बात वही होगी ठीटा बटा थीटा बटा थीटा कमान असे डिगरी है और आल कमान स् पाई किलो मिटर पांच पूरा उपर के गुणा उपर तो सतरस जीरो नौ दस्मुला साथ इन बटा में नौ सा भागोगा एक से नौ आसे डिगरी है तो बहुत ही सिंपल था एक और कोश्या नम्रों सॉल्प कर लेते हैं कोश्या नम्रों 13 है करता है कि एक गोल मेज पोस्ट पर छो समान दिजाइन बने हुए हैं जसा कि अकृति में दर्स आएगा यदि मेज पोस्ट की 38 सेंटीमेटर है तो जो दस्मुला 35 प्रती वर्क सेंटीमेटर के दर्स से इन डिजाइनों को बनाने की जागा है कली में तीर गमान एक दस्मु में चो से भाग देना पड़ेगा और जो तिर्जया होगी 28 पर जितना अच्छा तपल आएगा इसमें जी दस्मुला 35 से गुणा करना पड़ेगा चले देखें एक दो यहां से काउंट करीए एक तो तीन चार पांच ठीक है तो पहले तो आर कमान अठाइस तो च्छा तप लेंगे यह केंद्र हैं अगर आप मिलाते हैं सब में इस तरीके से देखें जड़ा यह मिलाते हैं मिलाना तो पड़ेगा आपको चित्र के हिसाब से तो मुझे बताई इसका तो निकालना है नो तो यानि इसका निकालने के लिए चो गो तिर्जय खंड होगा इसमें जए चो तिर्भुज आपको खटाना पड़ेगा वही चो है तिर्जी खंड के लिए पाई इसक्वाई ठीटा बटाम तींजा साइं ठीटा हो जाएगा उसके बास आगे परते है उसके बास से चो गोने अठाइसका इसका इसक्वाई साथ मता मता साथ ऐसा दसे ऑसरु साथ चाहा ओना थाइस मतार ールटा अखकर करेंगे चजघवर में और तीन वाइव ओना 1 वाटा इकीसे बाता अनदर का मिश्थो घंto साथ वटाम चोड़ा सी चागुनाठाइज क्या अटाइस और घटा देंगे आठ्ट शुमलागी वर्ट शुरासी तो चपन गुनाठ चमती चारशा चॉंसर देश्मलाच वर्ट सेंटीमेटर लेकिन आप देख सकता हैं कि एक वर्ट सेंटीमेटर का जो लागत जिर सुराब तो 3445 8 cameraمر 454.1212.6 समझेटी बात। उसके बातों ऊचे का लास्ट क्वेस्ट निम्बर 24 निम्लीखित के सही उतर दिजिए। हैं और तिर्जय मतले वाले प्रीत का उस दिर्जिकन्द का चएत, तिर्जिया आर Morrisiau को एंगिद जिसका। सब्सक्राइब तो इस तरीकर से आज हम लोग इस अभियास को खतम करेंगे धन्यवाद अगले वीडियो में गला भियास